हेलो फ्रेंट्स बाई वोल्ड में आप सभी का स्वागत है फ्रेंट्स इस रीडियो में हम जीके का क्वेस्चन लेके आए हैं जो आपके परामेडिकल एकजाम के लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है और इससे पहले 15 वीडियो आ चुकी है जीके का अगर आप लोग न चमपारण में असका दूसरा नमरण क्वेस्चन है भारत छोडो अंदूलन कॉंग्रेस ने कब शुरू किया था था भारत छोडो अंदूलन जो है वो Grad शरी शॉरू हुँः शे दूसरा कैंसर हो गया, दी, तीसा नमर क्वेस्चन है, स्वराज मेरा जन्मसिद अधिकार है, यह किस ने कहा था, स्वराज मेरा जन्मसिद अधिकार है, बाल गंगा धर तिलक ने कहा था, जिसका सम्मान के लिए उनको लोकमान्य तिलक का नाम दिया गया, तो बाल गंगा धर तिलक का ही नाम है लोकमान्य तिलक चलिए चोथा नमर क्वेश्चन देखते हैं चोथा नमर क्वेश्चन है महत्मा गांधी जी के असायोग अंदोलन के दोरान किसने अपनी वकालत छोड़ दी थे महत्मा गांधी जब असायोग अंदोलन चरार है थे तो जवाहर लाल उस समय वकालत करते थे और वो अंग्रेज के वोकील हुआ करते थे तो उन्होंने नोक्री अपनी छोड़ दी उसके अचले पाच्वा नमर कुश्चन देखते हैं पाच्वा नमर कुश्चन है नमक सत्यागरा के दोरान निम्रिकित में से कौन गांधी जी से जुड़े नमक स सत्यागरा जब गांधी जी शुरुवात के थे तो सरोजनी नाइडू उस समय अपना एक महला ससक्तिकरन का चला रही थी तो उन्होंने वहां से छोड़ करके सत्यागरा नमक सत्यागरा में भाग ले लिए थी तो क्या हो जाएगा पांच का इंसर बी उसका च्छठा नमर क के उथान के लिए जन चेतना जगाने है तू लंदन में इस्ट इंडिया एसोसियेशन के अस्थापना की थी तो छठा गैंसर हो गया ए उसके लाद सत्वा नमर कुश्चन है भारत में समाजिक भेदभाव की बढ़ती घटनाओं को रोकने के लिए इलवर्ट बील किस ने प्रस्तावित किया था या इलवर्ट बील किसके द्वारा लाया गया था तो यह हो जाएगा लॉड रिपन लॉड रिपन ही लाये थे भेदभाव उची नीची छोटी जाती के बीच बढ़ रहा था तो उस समय लॉड रिपन थे यहांके तो उन्होंने यह विल लाये थे तो उसके वाद 8 नमर question देखते हैं 8 नमर question है आम आदमी party का स्थापना को उड़ी का स्थापना जो है वो 26 नमंबर 2012 में हुए था और जिन केãy C.M जिन पार्टी के cm अर्वेिंद के जिर्वाल है । छलिए यह question पूछा जा सकता है क्योंकि नया party है और केपिटल में ये पार्टी राज कर रही या सासन कर रही है तो इसलिए पूछा जा सकता है नमा नमर क्वेस्चन है भारत का पहला विधी और निया यानि कि लौ एंड जस्टिस का मंत्री है लौ एंड जस्टिस के मंत्री जो थे पर्थम जब देश अजाद हुआ था तो मंत्री मंडल का गठन हुआ तो उस समय लौ एंड जस्टिस के मंत्री जो है डॉक्टर भीमर अमेदकर को बनाया गया क्योंकि ये वकिल भी थे एडवोकेट भी थे बहुत बड़े तो इने लिए इसी को बनाये गए चलिए दसवा नमर कुश्चन देखते हैं दसवा नमर कुश्चन है लोग सभा का उमिदवार होने के लिए अल्पमत उम्र क्या है लोग सभा का उमिद्वार होने के लिए कम से कम आपको 25 वर्स के उम्र होनी चाहिए उसका 11 नमर क्वेश्चन है योजना आयोग कब बनाई गई योजना आयोग जो है आपको 1950 सिस्विम बनाया गया तो बारक एंसर हो गया बी चलिए तेरे नमर क्वेश्चन लेखते हैं तेरे नमर क्वेश्चन है योजना आयोग का परतियस थापना किस से हुआ योजना आयोग का नाम जो है परतियस थापना के बाद नीती आयोग कर दिया गया है परतियस थापना मतलब चेंज हो गया उसके बाद चल्end लिए चौदा नमर कुष्चन लेखते हैं नीती आयोग कब बनाई गई नीती आयोग जो है आपको 1. जन्वरी 2015 को बनाई गई योजन आयोग जो था इसे नीती आयोग बन गया उसके अचली 15 नमर क्वेश्चन देखते हैं 15 नमर क्वेश्चन है स्वक्ष भारत अभियान कब आरम हुआ था स्वक्ष भारत अभियान जो गांधी जी के सपना थे वो 2 अक्टूबर 2014 को आरम हुआ था और 2 अक्टूबर को गांधी जैनती मना आते हैं उसके अचले 16 नमर देखते हैं निर्मल भारत अवियान कब बनाई गए थी निर्मल भारत अवियान जो है 1999 स्री में बनाया गया था आजाद हिंद फोज कब सक्रिय हुआ था आजाद हिंद फोज जो है वो 1942 स्री में सक्रिय हुआ थे और अजाद हिंद फोज के जो अध्यक्स थे या मेन थे वो वो कुन थे सुभास चंद बोस थे उसके अठारा नमर क्वेश्चन देखते हैं राष्टिय विकास पर्षट कब बनाई गई? राष्टिय विकास पर्षट जो है अगस्थ 19-19 बावन इसमिन बनाया गया तो अठारा कैंसर हो गया C चलिए 19 नमर question देखते हैं सारे के सारे important question है देखिए जो भी question लिया गया है वो previous year question को ध्यान में रखते हुए लिया गया है तो सारा question important है तो आप लोग पूरा वीडियो देखिए और हाँ इंगलीस में इसलिए question हम नहीं देते क्योंकि 95% वच्चे हिंदी वाले हैं ठीक है तो इंगलीस में उनको दिक्कत हो जाएगा इसलिए हम हिंदी में ही दे सकते हैं और हिंदी में ही देंगे उसका इसलिए नमर question है राष्टवाद की अवधारना का जन्म किस घटना से माना जाता है राष्टवाद की अवधारना का जन्म जो हुआ है वो पुनर जागरन से हुआ था तो इसका answer हो गया A चलिए बीस नमर question है अखिल भारती हरजन संग हरजन संग की अस्थापना निमलिखित में से किसके द्वारा की गई है हरजन संग की अस्थापना जो है वो महत्मा गांधी ने किये थे तो इसका answer हो गया C उसके अचलिए एक इस नमर question देखते हैं एक इस नमर question है भारत की स्वतनता के समय गवर्णर जन्रल कौन था आजाद हुई थी भारत उसमें लाउड मांट बिटेन नाम के अंग्रेज थे वो बहुत ही अच्छे थे उन्होंने सारे चीज में डिवाइडेशन में बहुत ही अहम भूमिका निवहाई थी तो उन्हीं को पर्थम गवर्णर जनरल रख लिए आजाद भारत के 22 नमर कुश्चन देखते हैं 22 नमर कुश्चन अखिल भारतिय ट्रेड यूनियन कोंग्रेश के पर्थम अध्यक्ष थे वो थे लाला राजपत राए ठीक है लाला राजपत राए तो बैसका एंसर हो गया हम भी चलिए 23 नमर कुश्चन देखते हैं 23 नमर कुश्चन भारतिय राश्टिय कोंग्रेश का पर्थम अध्यक्ष था पर्थम अध्यक्ष जो थे वो डपलो सी बनर जी थे चलेए 24 नमर देखते हैं चोविस नमर क्विश्चन है भारत का ग्रेंट ओल्ड मेंड किसे कहा जाता है भारत के ग्रेंट ओल्ड मेंड दादा भाई नरोजी को कहा जाता है अजादी के लड़ाई में इन्होंने भी बहुत ज़्यादा योगदान दिये थे अपना उसके लड़ाई 25 नमर और आखरी क्विश्चन है किसने कहा था कि गांधी जी ने राष्टिय अंदोलन को एक क्रांतिकारी अंदोलन और जन अंदोलन का रूप दे दिया है तो गांधी जी के अंदोलन जो थे उनको क्रांतिकारी और जन अंदोलन का रूप बोले थे वो थे क इंपोर्टेंट होनी वाली है है ग्वेकिक्षे अंगर आप लोग को अच्छा का लगए तो फिर से दवारा वीडियो देख सकते है क्योंगा हरे question बहुत ज्यादा important है तो वीडियो को लाइक कर दीजे और मिलते है नेक्स्ट वीडियो में